और अब बात करते हैं एक बड़ी खबर की। Rave Party और जहर सप्लाई मामले में मौके पर मिले पाँच सांपों को वन विभाग ने मेडिकल परीक्षण के लिए भेजा था। मेडिकल रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि पाँच Cobra की विष ग्रंथि निकाल ली गई थी, बाकी शेष चार सांप विषैले नहीं थे। वहीं कोर्ट की अनुमति के बाद सभी सांपों को अब जंगल में छोड़ दिया गया है।
प्रयागराज में झुंसी के अंदावा में अधिवक्ता अभिषेक यादव के मकान के ध्वस्तीकरण के मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने प्रयागराज विकास प्राधिकरण से एफिडेविट मांगा है। हाईकोर्ट ने तल्ख टिप्पणी करते हुए कहा कि बुलडोजर की कार्रवाई मनमानी के लिए नहीं है। घर की एक ईंट रखने में वर्षों लग जाते हैं, जबकि तोड़ने में कुछ ही पल लगते हैं। कोर्ट ने पीडीए उपाध्यक्ष से 20 नवंबर तक हलफनामा मांगा है। कोर्ट ने कहा कि पीडीए बताए कि ध्वस्तीकरण के नाम पर अब तक क्या क्या और कैसे किया गया। साथ ही पीडीए की भविष्य में की गई योजनाओं के बारे में जानकारी भी कोर्ट ने मांगी है।
कि अगर प्रयागराज में विकास प्राधिकरण इसी तरह की कार्य पक्षपातपूर्ण तरीके से कर रही तो निश्चित रूप से उपाध्यक्ष, जोनल अधिकारी और चीफ इंजीनियर जो भी इसमें संलिप्त हैं उन्हें यहाँ से हटाया जाए, अन्यथा इस तरह की स्थिति को देखते हुए, अधिवक्ताओं के रोष को देखते हुए, गुस्से को देखते हुए हम लोगों को भी अगली ठोस रणनीति बनानी होगी।
फिरोजाबाद में खाद्य सुरक्षा और औषधि विभाग की टीम ने गाँव मौढ़ा में नकली देसी घी बनाने वाली एक फैक्ट्री को पकड़ा है। फैक्ट्री में तीन हजार लीटर नकली घी तैयार किया मिला और घी को केमिकल रिफाइंड से बनाया जा रहा था। मौके से ब्रांडेड कंपनियों की पैकिंग भी बरामद की गई है। इसके अलावा टीम के मांगने पर कारोबारी लाइसेंस नहीं दिखा पाया। सिर्फ एक सौ रुपये के पंजीकरण पर इतने बड़े पैमाने पर घी का कारोबार किया जा रहा था। टीम ने यहां से घी के अलग-अलग सैंपल लेने के साथ ही रिफाइंड और अन्य पदार्थों के सैंपल लिए हैं। फैक्ट्री को सील कर दिया गया है। दिवाली से पहले मिलावटखोर सक्रिय हो गए हैं और इसी पर अब शिकंजा कसा जा रहा है।
खबर मेरठ से, जहाँ पर आवारा कुत्तों के काटने से 11 साल के मासूम ने तड़प तड़प कर दम तोड़ दिया। मामला सूर्यपुरम कॉलोनी का है। बच्चे को करीब दो महीने पहले एक आवारा कुत्ते ने काट लिया था। परिजन उसे एक प्राइवेट डॉक्टर के पास लेकर गए, जिसने उसे टिटनेस का इंजेक्शन लगाकर घर भेज दिया था। बाद में धीरे धीरे रेबीज इन्फेक्शन जो था वो पूरे शरीर में फैल गया और एक नवंबर को दुष्यंत को दिक्कत होनी शुरू हो गई। बाद में बच्चे को कई अस्पतालों और दिल्ली के हायर सेंटर भी रेफर कर दिया गया। एम्स के डॉक्टरों की माने तो बच्चों को, बच्चे के पूरे शरीर में रेबीज फैल चुका था, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई।
बच्चा घर के बाहर खेल रहा था, स्कूल से आया था, घर के बाहर थोड़ा सा घूम रहा था। ये अट्ठाईस उनतीस तारीख की बात है।
उसके बाद इलाज कराया बच्चे का?
उसके बाद हमने हाँ बच्चे को डॉक्टर को दिखाया, उसने डॉक्टर ने टेटनस का इंजेक्शन लगा दिया, दवाई दे दी, ट्यूब वगैरह दे दी, कहा ठीक हो जाएगा। उसके बाद बच्चा ठीक रहा एक महीने, कोई दिक्कत नहीं हुई। अचानक उसे इसने अपने दर्द बताया, हम डॉक्टर के लेके गए, केएमसी लेके गए पहले, केएमसी से उपचार कराया, उन्होंने दवाई दे दी, कह रहे ठीक हो जाएगा। फिर बच्चे को आराम नहीं लगा। रात में फिर पीएल शर्मा रोड लेके गए हम, प्यारेलाल अस्पताल। उन्होंने हमें बताया कि इस बच्चे को आपको रेबीज हो चुकी है और हमारे पास तो कोई इलाज है नहीं।
और अब खबर कासगंज से, जहाँ पर News18 की खबर का बड़ा असर हुआ है। पुलिसकर्मियों से मारपीट करने वाले को गिरफ्तार किया गया है। दो दबंगों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। खबर का एसपी ने संज्ञान लिया। पिटाई का वीडियो वायरल हुआ था। हाथ जोड़कर विनती करते दिखे थे पुलिसकर्मी। सिकंदरपुर वैश्य के कादरगंज पुख्ता का यह मामला है। News18 ने इस खबर को प्रमुखता से दिखाया। इसका असर यह हुआ है कि पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए दो दबंगों को गिरफ्तार कर लिया है।
कानपुर में निजी अस्पताल के डॉक्टर की लापरवाही से मरीज की जान चली गई। मामला इंदिरा नगर के शिवशक्ति हॉस्पिटल का है। दो दिन पहले मरीज को भर्ती कराया गया था। मरीज का ऑपरेशन हुआ। ऑपरेशन के बाद बुजुर्ग की हालत बिगड़ती चली गई, लेकिन डॉक्टर समय पर नहीं आए और बुजुर्ग की मौत हो गई। परिवार वालों ने अस्पताल में हंगामा शुरू कर दिया। सूचना पर पहुँची पुलिस ने मामले को शांत कराया और मुकदमा दर्ज कर लिया गया है।
इलाहाबाद विश्वविद्यालय की कॉमर्स डिपार्टमेंट की ओर से कॉमर्स की पढ़ाई करने वाले छात्रों की सुविधा के लिए खास तरह का कोर्स शुरू किया गया है, जिसमें बताया गया है कि विश्वविद्यालय के छात्रों को भगवत गीता, रामायण और उपनिषदों के साथ साथ चाणक्य नीति का ज्ञान भी दिया जाएगा। एक अध्ययन के तहत छात्रों को भगवान श्री कृष्ण के मैनेजमेंट मंत्र यानी कि प्रबंधन मंत्र को सिखाया जाएगा। मिली जानकारी के मुताबिक कॉमर्स डिपार्टमेंट की ओर से शुरू किया गया ये कोर्स इसी शैक्षणिक सत्र से शुरू कर दिया गया है, जिसमें पाँच साल का संपूर्ण बीबीए और एमबीए पाठ्यक्रम शामिल है। और इसके साथ ही आपको बता दें कि इस सत्र के स्पेशल कोर्स को करने वाले छात्र सबसे पहले देश के जाने माने और बड़े उद्योगपति जैसे कि जेआरडी टाटा, अजीम प्रेमजी, धीरूभाई अंबानी, नारायण मूर्ति, सुनील मित्तल, बिरला के स्मार्ट प्रबंधकीय फैसलों की जानकारी उनको दी जाएगी और उसका अध्ययन भी उनको कराया जाएगा।
लखीमपुर के उचौलिया के एक घरा गांव में बाप बेटे ने दो मासूम बच्चों को अगवा कर लिया। दोनों आरोपी ने दोनों बच्चों को बोरी में बंद कर गन्ने के खेत में छिपा दिया। काफी तलाश के बाद परिजनों और गांव वालों ने दोनों बच्चों को गन्ने के खेत से बरामद कर लिया। एक बच्चे के रेस्क्यू का वीडियो भी काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें गांव के लोग उसे बंद बोरी से बाहर निकाल रहे हैं। आरोपी ने बच्चे के हाथ पैर को भी बांध रखा था। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि आरोपी राकेश और उसका बेटा नरवीर आपराधिक प्रवृत्ति के हैं। उन्होंने बच्चों को बेचने के लिए अगवा किया था।
एक बड़ी खबर वाराणसी से आ रही है, जहां पर फिर से धरने पर बैठ गए हैं आईआईटी बीएचयू के छात्र। छेड़खानी मामले में गिरफ्तारी नहीं होने पर नाराज हैं। आईआईटी बीएचयू डायरेक्टर ऑफिस के बाहर ये छात्र इकट्ठा हो रहे हैं। एक बार फिर से इनका धरना शुरू हो गया है। दरअसल छेड़खानी मामले में अभी तक आरोपी की गिरफ्तारी हुई नहीं है और इस बात से छात्र नाराज हैं। लिहाजा आईआईटी बीएचयू डायरेक्टर ऑफिस के बाहर ये छात्र इकट्ठा होने लगे हैं और एक बार फिर से इनका धरना यहाँ पर शुरू हो गया है।
बीएचयू के छात्र एक बार फिर से धरने पर बैठ गए हैं। आईआईटी बीएचयू के डायरेक्टर ऑफिस के पास एक बार फिर से स्टूडेंट पार्लियामेंट के आह्वान पर स्टूडेंट इकट्ठा होना शुरू गए हैं और सुबह का वक्त है, 10 बजे के बाद धीरे-धीरे छात्र जुटना शुरू हुए और आप देख रहे हैं कि अभी भी यहाँ पर सुबह साढ़े दस के लगभग दर्जनों छात्र यहाँ पर आकर धरने पर बैठ गए हैं। छात्रों का आरोप है कि 7 दिन मामले को बीत गए, लेकिन जो आरोपी हैं, छेड़खानी के जो आरोपी हैं, वो अब तक पुलिस के गिरफ्त से बाहर है और यही मांग को लेकर के छात्र छात्राएं यहाँ पर एक बार फिर से धरने पर बैठी हैं। और एक साफ इनका मांग है, एक सौ एकमात्र इनका यही मांग है कि जो छात्रा है उसको अभी तक इंसाफ नहीं मिला है और पुलिस अब तक आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं की है। यह, स्टूडेंट पार्लियामेंट के आह्वान के बाद यहाँ पर छात्र जुटना शुरू हुए हैं और धीरे-धीरे छात्र, अ, यहाँ पर छात्रों की जो संख्या है वो बढ़ती जा रही है। तो एक बार फिर से आईआईटी बीएचयू के छात्र धरने पर बैठ गए हैं और धीरे-धीरे ये धरना एक विशाल धरने के रूप में तब्दील होता हुआ नजर आ रहा है। रवि पांडे, news18, वाराणसी।
और इसी खबर के साथ यहां पर लेंगे एक छोटा सा ब्रेक।
जल्द लौटेंगे कुछ और खबरों के साथ।